डिस्कस कर रहे हैं और यह भी अपने आप में बहुत ही अल्टीमेट चीज है, और वो क्या है आप समझिए। साथियों, अक्सर जब इलेक्शन होता है और विद्यार्थियों से पूछ लिया जाए कि इलेक्शन में किस प्रकार का सुधार आप अपेक्षित करते हैं, यानी किस प्रकार का सुधार आप चाहते हैं, अगर कोई आपसे पूछ ले तो आपका जवाब होता है कि सर इलेक्शन के अंदर ना वोटिंग को मैंडेटरी कर दिया जाए, कंपलसरी कर दिया जाए, बस वोट सब लोग देने जाएं। मैं तो सबसे पहला सुधार ये चाहता हूं। आप में से कुछ लोग ऐसे ही होंगे। दूसरा, कुछ लोग ये होंगे, सर क्या होता है ना, वोट देने के लिए तो हम चले जाएं, लेकिन मेरा वोट जो है वो तो है अलवर में और मैं रह रहा हूं बेंगलोर में, तो मैं कैसे देने आऊं? फिर वोट के लिए इतना टिकट सरकार भी पैसा नहीं देती। बिल्कुल सही है, आपको वोट देने के नाम पर तो पैसा मिलता भी नहीं है कि भाई आने जाने का टिकट आपका फ्री कर दिया। तीसरा, बोले सर वोट देने चला जाऊं लेकिन उसी दिन तो छुट्टी मिलती है, इस बहाने मन, मजा मन में आता है कि चलो कहीं घूमने चले जाते हैं। तो सर वोट ना देने के मेरे पास एक से बढ़कर एक बहाने हैं। हां, सरकार को हम, हमको अगर कोसना हो तो उसके भी हमारे पास बहुत सारे बहाने हैं, लेकिन अगर हमसे पूछा जाए कि वोट देने के लिए आपको जाना है तो हमें लाइन में खड़ा होने में बहुत जोर आता है। सरकार इस बारे में काम कर रही है। तेलंगाना सरकार ने तो शुरू भी कर दिया है। क्या काम शुरू कर दिया है? तेलंगाना सरकार कह रही है कोई दिक्कत नहीं है, आप नहीं आ सकते कोई बात नहीं, मोबाइल तो है ना आपके पास। बोले हाँ। अरे वही मोबाइल जिससे आप पैसा वैसा ट्रांसफर करते हैं, भीम एप्लीकेशन के थ्रू आप अपना पूरा अकाउंट जोड़ कर रखते हैं, पैसे से कीमती तो आपके लिए कुछ भी नहीं है। ऐसी स्थिति में जब आप मोबाइल से धन का उपयोग कर सकते हैं तो मोबाइल से वोट का क्यों नहीं? और ये बात तो वाकई में सोचने की है कि अगर हम लोग मोबाइल से पूरा धन निकाल सकते हैं, आजकल मोबाइल अपने आप में एटीएम कार्ड है, अगर हम मोबाइल से पूरी तरह धन का ट्रांजैक्शन कर सकते हैं तो ऐसी स्थिति में मोबाइल से वोट तो दे ही सकते हैं। आपका शायद ही ये सपना था, लेकिन वो अब साकार होने जा रहा है, क्योंकि 20 तारीख को तेलंगाना सरकार इसका एक पायलट प्रोजेक्ट रन करने जा रही, डमी इलेक्शन कराने जा रही है। डमी इलेक्शन का मतलब हुआ कि आप लोग वोट देकर किसी को चुनने वाले नहीं हैं फिलहाल के लिए, लेकिन एक बार प्रैक्टिकल करके देख रही है। और साथ में है सेंट्रल की तरफ से सी डैक, जिसने इस सुविधा का विकास किया है। गजब की न्यूज है, तेलंगाना के अंदर यह घटना होने जा रही है। अपने आप में बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है और ये टेक्नोलॉजी के अंदर अपने आप में एक डेवलपमेंट है। इवन ये चुनाव सुधार के अंदर भी काम में ली जाएगी। तो किस राज्य के अंदर ऐसा हो रहा है? तो तेलंगाना के अंदर ऐसा हो रहा है, क्योंकि तेलंगाना में ड्राई रन आयोजित किया जा रहा है। एक प्रकार से समझिएगा कि आप आ, मतलब गाड़ी को आने के पहले जो चलाते हैं ना, ट्रायल रन जो लेते हैं, उस प्रकार का ट्रायल रन होने जा रहा है, जिसके अंतर्गत भारत का पहला smartphone based e voting in Telangana district on October 20 होने जा रहा है। याद कर लेना, पेपर में यह सवाल पूछा जा सकता है। जगह का नाम है खम्मन। खम्मन करके जो स्थान है साथियों, यहां पर होने जा रहा है।
Smartphone based e voting system, जिसमें आप अपने फोन से वोट दे सकेंगे। और रजिस्ट्रेशन यहां पर तेलंगाना वालों के लिए ओपन है। अक्टूबर 8 से अक्टूबर 18 के बीच में they can register themselves for the voting. ऐसा काम करने के लिए कार्यक्रम शुरू हो रहा है। तो यदि ये पायलट प्रोजेक्ट सही से शुरू हो गया तो साथियों वो दिन दूर नहीं जब भारत में लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के अंदर जबरदस्त लोगों का विश्वास बन सकेगा, क्योंकि लोग वोट में वो लोग भी अब जो कि सामान्यतया यूट्यूब पर पोल के अंदर काम में कर पोल पोल पर वोट दे लेते हैं, टेलीग्राम पर दे लेते हैं, फेसबुक इंस्टा पर दे लेते हैं, अब वो रियल में भी वोटिंग कर पाएंगे। साथियों इसको करने के लिए मोबाइल के अंदर एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा तेलंगाना वालों को, जिसका नाम है T sec e vote. T sec e vote करके जो मोबाइल एप्लीकेशन है इसे इंस्टॉल करना होगा। अपने लिए अपने आप को रजिस्टर करना होगा। वोट के लिए इसमें वोट का ऑप्शन दिया हुआ है। रजिस्टर करने के लिए इन्हें बकायदा प्रॉपर तरीके से अपनी वोटिंग आईडी जो है उसका उपयोग करना है। तीन स्टेजेस में, तीन स्टेजेस में, स्टेजेस का मतलब हुआ पहले मोबाइल नंबर वेरीफाई होगा, मोबाइल नंबर वेरीफाई होने के बाद में आधार कार्ड वेरीफाई, पहचान पत्र वेरीफाई, इन तीनों के वेरिफिकेशन होने के बाद कि हां आपके फोन में यह चीज वेरीफाई हो गई है, उसके बाद आप इस काम को कर पाएंगे। तो अपने आप में साथियों ये एक बहुत बड़ा कार्यक्रम है जो भारत में होने के लिए जा रहा है। तो इसका काम होने जा रहा है। भविष्य में देखना यह होगा कि ये कितना अच्छे से एग्जीक्यूट हुआ, कैसे इसके परिणाम रहे, कौन करवा रहा है। तो साथियों कर्नाटका के अंदर इस डिपार्टमेंट जो तेलंगाना गवर्नमेंट है वो और centre for development of advance computing that is CDAC, ये मिलकर के इसका विकास कार्य कर रहे हैं। और तेलंगाना का स्टेट इलेक्शन कमीशन जो है वो इसे इंप्लीमेंट करके देख रहा है, यानी Telangana state election commission plus में सीडैक मिलकर के इस काम को कर रहे हैं। फिलहाल ये एंड्रॉइड फोन के ऊपर उपलब्ध करवाया जा रहा है, देखने का प्रयास किया जा रहा है कि किस प्रकार से यह कार्य कर पाता है। तो अगर ऐसा होता है तो यह गजब ही तरीके का काम हो जाएगा, मानने वाली बात हो जाएगी। इसमें प्रॉपर रजिस्ट्रेशन होगा, आधार कार्ड से रजिस्ट्रेशन होगा, वोटर का वेरिफिकेशन होगा, उसकी फोटो होगी, प्रॉपर तरीके से रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद में वो व्यक्ति अपना वोट दे पाएगा। तो उम्मीद है आप लोगों को यह बात समझ में आ गई हो। इंफॉर्मेटिव जानकारी थी लेकिन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट थी, इसलिए हमने आपके साथ में इसे साझा कर दिया है। ठीक है।